तो इसमें फाइनेशल अकांटिंग के पेपर में आपको किस तरीके से प्रिपारेशन्स करने है तो ये वीडियो स्पेसिफिकली उन स्टूनेंट्स के लिए जिनको फाइनेशल अकांटिंग टीवाइबी कॉम में 80-80 है तैमिस्टर 5 में तो तुड़े वीडियो को लास्ट तक देख ले और अगर आप पहली बार चैनल पर आये हो तो चैनल को सब्स्राइब कर ले बिकॉस मैं ऐसे ही वीडियो से इस चैनल पर लाते रहता हूँ तो स्टार्ट करते हैं आज के पॉइंट्स के बारे में टीवाइबी कॉम फाइनेशल अकांटिंग सेमिस्टर 5 और 80-80 स्टूरेंट्स तो फॉस्ट अगर हम चैप्टर्स की बात करें तो चैप्टर्स में हमारे पास है इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, इन्वेस्टमेंट्स अकांटिंग, बाइबैक और फाइनल अकांट्स इन चैप्टर्स से आपको पेपर में MCQs पूछे जाएंगे अब बेसिकली अगर हम हर एक चैप्टर को देखे तो किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करना है एक एक क बेसिक्स है वो आपको पढ़ना है जो भी चैप्टर का बेस रहेगा मतलब चैप्टर का जो कंसेप्ट है चैप्टर का जो मीनिंग है वो सारी चीज़े आपको एक बार रिवाइस कर लेनी है डारेक्ली MCQs नहीं करने है बिकास आपको कंफूजन हो जाएगा और कितने MCQs अब पढ़ोगे उससे आपको एक्जाम में याद रखने के लिए भी काफी डिफिकल्टी हो जाएगी तो वाट वी आपको क्लियर थे कंसेप्ट फर्स्ट अफ फॉल इफ यू सी थे चैप्टर में हर चैप्टर के बारे में आपको बताऊगा कि कीस तरीके से आपको उसमे अब प्रिपरेशन करना है अगर देखा जाए तो कवर दा बेसिक फ्रम इच चैप्टर फॉस्ट अब फॉसमें आपको सारे के सारे जर्ल इंट्री एक बार ओवर्वीव लेना है सारे के सारे कंसेप्ट्स को आपको ध्यान रखना है कंसॉलिडेशन सब्डिवीजन और जो पॉइंट्स के बारे में एक एक करके पढ़ना है आफ्टर कम्पिलिटिंग इच टॉपिक आपको टॉपिक को कम्पिलिट करना है जब तक आप टॉपिक को कम्पिलिट नहीं करोगे तब तक आपको एमसी क्यूज नहीं देखने है most important mcqs आप तभी अच्छी तरीके से प्राक्टिस कर पाओ गया mcqs आपको सॉल करने में इंट्रेस्ट बनेगा जब आपका कंसेप्ट क्लियर होगा unless and until you are cleared with the concepts you cannot solve the mcqs इसलिए सबसे पहला step आपको क्या करना है every topic का आपको basics पढ़ना है every topic का आपको concept का clarity होना चाहिए जै तो chapter number one if you see chapter number one is internal reconstruction अब internal reconstruction की बात करें तो इसमें होता क्या है किस basis पे internal reconstruction होता है वो आपको पढ़ना है तो सबसे पहले इस chapter में आपको क्या पढ़ना है इस chapter में आपको concepts पढ़ने है क्या आपी concepts बोलेंगे तो sir क्या concepts पढ़ने हमको वो तो बताईए तो concept में देखो आपको क्या पढ़ना है आपको पढ़ना है subdivision ठीक है आपको पढ़ना है consolidation consolidation क्या होता है subdivision क्या होता है shares का फिर कैसे हम shares के value को reduce करते है ठीक है फिर separate account prepare के जाता है capital reduction account capital reduction का balance कहां transfer करते हम capital reduction का balance we are transferring to capital reserve account तो यह सारी चीज़ें आपको एक-एक करके पढ़नी है तो सबसे पहले we have to focus on the concepts of the chapter internal reconstruction मैंने कुछ basics आपको बताए इन basics आप आप concentrate करें because यहां से MCQs बनने के chances बहुत बढ़ जाएंगे next is the general entries तो आपको general entries करने है जैसे assets का reduction होता है फिर capital reduction account debit 2 सारे assets को हम लिखते है intangible फिर अगर हम capital reduction का balance transfer करते है तो capital reduction का balance transfer होता है capital reserve में तो आपको उसके लिए सबसे important है general entries clear होनी चाहिए तो first you focus on the concepts then you go for the general entries और उसके बाद अगर कोई separate ledger बनता है तो separate ledger के बारे में भी थोड़ा बहुत पढ़के रखे अगर हम इस chapter की बात करें तो इस chapter में एक separate ledger बनता है which is called as capital reduction account ध्यान रखना कोई भी profit हो या कोई भी loss हो यह separate account में transfer होता है which is called as capital reduction account इसलिए आपको capital reduction के बारे में थोड़ा सा information पढ़ना बहुत ज़रूरी है वहाँ से paper में question बना तो आपको फिर उससे related कोई भी problems नहीं होंगे and after completing each topic solve some practice MCQs यह मैंने हर एक point में डाला है तो इतना आपका first chapter में से complete होने के बाद आपको फिर थोड़े 10 से 15 MCQs chapter से related पढ़ने है ताकि MCQs practice का भी आपका एक feeling हो जाए और आपको paper में तो MCQs solve करने है लेकिन MCQs solve करने का सही तरीका because आप सभी के लिए MCQs concept से नया है तो अगर पूरा का पूरा paper हम जो किसम solve करते थे वो अभी हम पूरा का पूरा paper अगर MCQs format में solve करेंगे तो कैसे करेंगे तो इसलिए आपको ध्यान रखना है सबसे पहले we have to concentrate on the concepts as soon as you cleared your concepts go for general entries जैसे general entries करोगे उसके बाद फिर आप कुछ practice MCQs solve कर लेना ताकि आपका एक chapter ready हो जाएगा इसी तरीके से आपको practice करना है ध्यान रखना काफी important concept मैं ने आपको यहाँ पर बताया है next point next chapter में जाते है next chapter है आपका buyback of shares अभी buyback of shares में आपको क्या-क्या पढ़ना है buyback of shares अगर बात करें तो buyback का concept पढ़ना है कि what do you mean by buyback buyback के जो conditions है बहुत important है वो conditions को बिल्कुल भी skip ना करें वहाँ से MCQ बन सकता है चो कैसे buyback होता है buyback के लिए क्या-क्या conditions है फिर buyback के जो basic general entries है वो आपको पढ़ने है और जो buyback में जो working notes बनते है कि कितना percent buyback हो सकता है जैसे अगर हम बात करें तो 25% ही buyback हो सकता है फिर जो debt equity ratio है वो 2 to 1 से जादा नहीं होना चाहिए यह सारे basics है तो buyback के इतने सारे basics अगर आप पढ़ लोगे तो उसमें से आपके paper में बहुत सारे MCQs बनेंगे जो आपको काफी help कर सकते है तो first of all we need to understand what do you mean by buyback of shares learn the concept फिर उसके companies act 2013 के जो provisions है buyback के section 68 के वो थोड़े पढ़ ले general entries जो आपके buyback के general entries है वो पढ़ ले था कि आपके buyback से जो भी general entries से related अगर कही question पूछा गया तो आपको कोई problems उसमें face नहीं होनी चाहिए और how to calculate buyback जैसे buyback में हम दो चीजों से calculation करते है एक अगर आपको question में offer price दिया होगा अगर आपको offer price दिया होगा तो हम calculate करते है और अगर offer price नहीं दिया होगा तो थोड़ा सा calculations अलग तरीके से करते है जहां पे हम offer price calculate करते है तो we need to concentrate more on this offer price given and offer price not given तो buyback is a very small topic you need to concentrate more on the concepts the general entries and the working notes of the buyback तो इतने सारी चीजों के उपर आपको वहाँ पे focus करना है and again the same point after completing each topic solve some practice mcqs तो आपको क्या गरना है practice mcqs भी वहाँ पे solve करने है अगले topic में जाते है आपको क्या पढ़ना है next topic is called as investment accounting अब यह investment accounting की बात करें तो investment accounting में सबसे important है investment accounting का accounting standard तो accounting standard investment accounting के लिए कौन सा होता है AS 13 होता है ठीके तो आपको इसमें क्या-क्या पढ़ना है अगर हम ध्यान से देखे तो इस chapter में we have come interest and ex interest तो यह come interest के बारे में और ex interest के बारे में थोड़ा पढ़के रखे accounting standard कौन सा है तो मैंने अभी आपके साथ share की accounting standard 13 है फिर कौन सा method हम usually हाँ पे use करते हैं we are using the weighted average method weighted average method हम लोग use करते हैं valuing the investment फिर shares के बारे में इस chapter में right shares, bonus shares वो थोड़ा पढ़के रखे यहाँ पर usually हम ledger prepare करते हैं so while preparing the ledger हमको यह ध्यान रखना है कि जो posting हम करने वाले वो किस तरीके से होगे तो यह ध्यान रखना है आपको इस chapter में so come interest, ex interest, accounting standard and posting यह सारी चीज़े आपको investment accounting से cover up करनी है because यहाँ से paper में questions बनने के chances बढ़ जाएंगे इतना सब कुछ होने के बाद again आपको same चीज़ फॉलो करनी है after completing each topic, solve some practice MCQs, तो फिर आपको क्या करना है थोड़े practice MCQs, practice करने है इस chapter से related, any book you can refer because students ज्यादा करके comment करते सर कौन सा book refer करे तो कोई भी book जो आपके पास है वो refer करे, कोई भी MCQs आपके पास है वो refer करे, आपको internet के उपर भी Google के उपर भी बहुत सारे MCQs मिल जाएंगे, वो भी आप practice कर सकते है भी बहुत सारे बच्चों के पास book नहीं है कुछ बच्चे गाव चले गए है तो उनके पास internet का options तो है तो आप internet के basis पे भी Google से भी help लेके MCQs को पढ़ सकते है लेकिन मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि MCQs पढ़ने से पहले आप पहले concepts clarity पे focus करें अगर आपकी concept clarity है तो फिर आप MCQs कोई भी easy तरीके से solve कर पाएंगे अगले chapter में तो that is the point अगले chapter है final accounts लेकिन final accounts में आपको क्या करना है final accounts में आपको पढ़ना है specific points related to the format जो final accounts का specific format होता है वो थोड़ा सा आपको पढ़ना है कौन सा point कहां transfer होता है वो थोड़ा पढ़ना है इसलिए वो मैंने slide है आपए ने डालिए काकि video जादा lengthy ना बने ठीक है इतना practice करें बहुत बढ़िया हो जाएगा आप सभी का paper अच्छा हो जाएगा जिनको भी केटी है और कोई भी tension ना ले एकदम relax होके paper दे because आपको काफी अच्छी तरीके से MCQs जो paper में पूछे जाएंगे वो आप सभी को आ जाएंगे ऐसा कोई भी tension लेने वाला काम अभी नहीं है relax रहे preparations करते रहे और जीस तरीके से मैंने बताया उस तरीके से आप preparations कर सकते ठीक है thank you very much video कैसे लगा comment section में comment करें अगर आपको कोई specific doubts है तो भी आप comment कर सकते I'll try my level best ताकि मैं आपको reply देदू thank you very much from this session अगली बार भी लेंगे costing का एक video डालूँगा कि costing में semester 5 के बच्चे जिनको costing में KTA वो किस तरीके से preparations करें thank you all of you bye bye take care as always work harder be smarter